मुनवर राणा द्वारव महरश्री वालमीकी को लेकर की गई विवादित टिपनी के मामले में वो बुरे फजगे हैं इस मामले में इस शायर को बड़ा जटका देते हुए इलाबाद हाई कोट की लखनव बेंच ने उनकी गिरफतारी पर रुक लगाने और F.I.R. को रद करने वली याचिका को सिरे से खारिजगर दिया है आपको बता दें कि लखनो खंड पीट की 280 पीट ने मामले में अपना फैसला सुना दिया है इसके बाद अब मुनवर राणा की गिरफतारी पर तलवार लटकने लगी है उनकी गिरफतारी किसी भी वक्त हो सकती है खंड पीट के फैसले के बाद शायर की अचानक से तवियत खराब हो गई जिसके बाद उन्हें SGPGI हॉस्पिटल में लाज के लिए भरती कराया गया है इस मामले में मुनवर राणा के खिलाफ अखिल भारतिय हिंदू महसबा और सामाजिक सरोकार फाउंडेशन ने लखनों के हजरत गंज धाने में शिकायत दर्ज कराई थी मुनवर राणा के खिलाफ SCST Act समेट IPC की धारा 153A, 501A और 255A के अंतरगत केस दर्ज किया गया था इसके लावा उनके खिलाफ पिछले महीने मध्य प्रदेश के गोना जिले में भी महारशी वालमीकी को लेकर विवादित टिपणी करने के मामले में F.I.R. धर्ज करी गई थी उन्होंने तालिबान से महारशी वालमीकी जी की तुलना करी थी आपको बता देते हैं कि बीते दिनों न्यूज नेशन चैनल पर दीपक चोरसिया जी जो की एक काफी राश्वादी एंकर हैं उनके साथ बात करते हुए मनवर राणा ने महारशी वालमीकी जी की तुलना तालिबान से कर दी थी उन्होंने ये भी कहा कि जिंदगी भर अमेरिका से जो लड़े हों सुचो उन पर कितने जल्म हुए होंगे इसके साथ ही राणा ने महारशी वालमीकी को लेकर कहा था कि वालमीकी रामायर लिख देता है तो वो देवता हो जाता है उससे पहले वो डाकू होता है इनसान का कैरेक्टर बदलता रहता है वालमीकी का जो इतिहास था उसे तो हमें निकालना पड़ेगा न हमें तो आफगानी अच्छे लगते हैं वालमीकी को आप भगवान कह रहे है वो लेखक थे उनका काम था रामयर लिखना जो उनोंने किया याई आप महारशी वालमी की जी के अस्थित्व पर प्रशन चेंडे़ उठा रहे हैं और इस देश के अंदर वालमी की समाज के लोगों के दवारा हिंदू समाज के लिए जो इत्याग करे गए हैं और पूरे इस देश का जो concept है भारत नेशन का उसमें वालमी की समाज का जितना बड़ा योगदान रहा है उसे तो भुटलाया नहीं जा सकता लेकिन इस देश के अंदर जो वामपंथी तबका है वो कहीं न कहीं इस देश के अंदर जो वादमी की समाज है और जो हरिजन समाज है उनके बारे में अनाप शनाप टिकपडियां इस तरीके से करके जो इस तरीके के शायर हैं, दो कोड़ी के मैंने दो कोड़ी का शायर कहूंगा, क्योंकि इनकी शायरी से जब निकलता है, इस देश के किसना किसी समाज के प्रती जहर उगलते हैं, कभी ये ब्रहामनों के खिलाब जहर उगलते हैं, कभी ये वालमी की समाज के प्रती जहर तो कभी शूद्रों को ब्रहामनों से लड़वाते हैं. जब इनका मन में आता है किसी भी समाज के बारे में इस तरीके की अनरगल टिपड़िया करते हैं. आज इस देश के अंदर परिस्थितियां ऐसी बन चुकी हैं कि जब बहुमत में भारतिय जंता पार्टी की सरकार इस देश में राज कर रहे हैं और उसमें भी कई राजियों के अंदर जहां पे तमाम अलग-अलग पुलिटिकल पार्टी का कबज़ा हैं. ऐसे में आज भी इस देश के अंदर कहीं कभी 36 गड़ के अंदर हाली में जन्माष्टमी पर जिन बच्चों ने बोला कि हमने जन्माष्टमी मनाई थी उन्होंने हाथ खड़ा कि जब टीचर ने पूछा तो इस टीचर ने उन बच्चों की पिटाई करी. तो आप समझ सकते हैं कि आद 2021 के अंदर यदि हिंदू को हिंदू त्योहर मनाने के लिए यदि प्रताड़ित किया जाएगा तो किस तरीके की एक जो एजन्डा है वो साफ साफ नजर आता है. वामपंथियों से लेकर तमाम धर्मों की मिशनरी हैं इस देश के अंदर काम कर रहेएं हैं 240 में नहीं होतों हैं वहएं कुछ न कुछ प्रपंछ चलाते हैं जैसे कि मदर मेरी की गोद में कृश्न जी को दिखा देंगे गणेश जी को मदर्वेरी कीगोद में ये जो प्यार के नाम पर जिस तरीके से दिखा रहे हैं कि हमारे religion को, हमारे प्राचीन सनातन धर्म को belittle करने की इनका प्रयास है, इसके खिलाफ भारतियों को खुल कर सामने आना पड़ेगा, और अब समय है कि जो लोग तताकतित हिंदू जिस स्वपन निद्रा में पड़ा ह हुआ है, जो हिंदू इस समय एक जिसे कहते हैं मीठी दवाई खाकर बेहोश हुआ पड़ा है, उस हिंदू को जागने की अवशकता है, और यह समझने की बहुत ही जरूरत है कि यदि अब भी नहीं चेते, तो आपको अपने ही देश से एक दिन अल्टिमेटम मिल जाएगा निकलने का और यदि आपने इसके खिलाफ कुछ कारिया नहीं किया, कारिया क्या कर सकते हैं मैं आपको बताता हूं, सबसे पहले तो आप जिसे कहते हैं चैरिटी विगन सेट हॉम, यदि आज आप आपने बच्चों को अपने घर में जो आपसे छोटे हैं बलकि जो बड़ ब्रांडू कहते हैं उस तरीके की सोच के अगर आपके परिवार में कुछ सदस्य हैं तो उनको बैठ कर उनके साथ वार्तलाब कीजिए यदि अपने घर के अंदर ही जागरुकता का एमिशन नहीं कर सकते हैं तो आप समाज को कैसे जागरुक करेंगे आप सोचल मेडिया प तक ही वो पोस जाती है अक्सर है सोचल मीडिया का अलगॉर्थ में इस तरीके से वर्क करता है परन्तु आपको जमीनी इस तर पर एक ग्राउंड लेवल पर आकर आपको काम करना पड़ेगा और यह कार आपकी घर से शुरू होगा आपको अपने घर में बहनों को बेटियो की हमारे बच्चे हमारी बहने बेटिया भी सही निरने लें कि अपना जीवन साथी कौन चुनना है किसी पंचर वाले को चुनना है जो पीले बाल करा कर पतली जिंस पहन के भूमता है या फिर किसी ऐसे व्यक्ति को जो कि उनकी गव माता को भी रespect करता है उन जिसे कहते है गव गंगा गैतरी, इसको जो र्यस्पेक्ट करता है, वैसा यह वको उनको अपने जीवन में चाहिए, क्योंकि जो आपके संसकारों को आपके विचारों को संमान नहीं करता, तो आपको कैसे संमान करेगा भई हमारे संसकार, हमारे विचार, हमारे संसकार जो है consequence अन्य दर्मों से आते हैं और अगर आपके धर्म के बारे में आपके सामने टिपड़ी करते हैं गलत तरीके की, तो बजाए हुनके साथ मिलकर हसने के बजाए, या तो उनको काउन्टर कीजिए, और ये आप काउन्टर नहीं कर सकते हैं, तो पढ़िए कि आखिर क्यों लोग को जागरूख करना आपकी सबसे पहली जिमेदारी है यदि आप ऐसा करने में सक्षम है तो आप पूले समाज को जागरूख कर देंगे तो यह जो हिंदू राश्च बनाने की बात है जैसे संग कहता है और अरस्स पिछले 80 साल से भी ज्यादा से यह बात करता है कि हिंदू र जिस तरीके से बे कोफी में हमारे पुर्खे चले आए, कि कभी हमने केलाश मानसर ओबर दे दिया, कभी हमने अपना तमाम ऐसे केसिज आएं, बड़े-बड़े बॉलिवुड के आप जानते हैं, कपूर खांदन की बेटियां, आज खान बनके बैठी हैं, इस सारी बाते हैं भली बाती समझते हैं, इनी के अकोर्डिंग हमको एक्ट करना होगा, और एक बात हमको याद रखनी पड़ेगे, कि आने वाले वक्त में, इससे कहते हैं कि सर्वाइबल फॉर दा फिटेस्ट ही संभव है, यदि आप फिट हैं, इंटिलेक्चुली और हेल्थ वाइस भी, तब ही आप और आपकी आने वाली जेनरेशन्स जो हैं, वो सर्वाइब कर पाएंगी, अभी के लिए इतना ही, जैहि झाले वाले इतना ही संभर आपकी